हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Dubeyji ki gaadi में और मेरा नाम है अनुराग दुबे। Nissan India ने पहली made for India and made in India car का कॉन्सेप्ट रिलीज कर दिया है। Nissan ने इस SUV का नाम Nissan Magnite रखा है। MAGENITE के बारे में और बात करने से पहले हम Nissan के बारे में थोड़ी बातें कर लेते हैं। इस समय Nissan India के पास केवल दो ही प्रोडक्ट हैं, एक है Kicks और दूसरी है GTR। तो अगर मास मार्केट में देखें तो केवल Kicks ही एक ऑप्शन है Nissan के पास। Nissan अभी इंडियन मार्केट में स्ट्रगल कर रही है और Nissan को एक स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट की ज़रूरत है। Nissan के लिए Magnite वो प्रोडक्ट बन सकता है। Magnite का डिज़ाइन काफ़ी हद तक Kicks और Nissan फैमिली के दूसरे कार से इंस्पायर्ड है। अगर Magnite के फ्रंट लुक की बात करें तो ये एक बहुत बड़ा ग्रिल के साथ आती है और वर्टिकल DRLs भी मिलते हैं। Magnite के हेडलैम्प भी Nissan फैमिली से मिलते हैं। वीडियो में जो दिख रहा है उस हिसाब से ये एक फुल LED सेटअप मिलेगा। साइड प्रोफाइल भी बॉक्सी SUV जैसा नहीं है, बल्कि एक मॉडर्न क्रॉसओवर जैसा है। लुक्स के डिपार्टमेंट में Magnite कॉन्सेप्ट में तो काफ़ी अच्छी लग रही है। इसके इंजन ऑप्शन की बात करें तो ये दो इंजन के साथ आने की उम्मीद है। पहला ट्राइबर वाला वन लीटर इंजन के साथ आएगी और ये शायद लोअर वेरिएंट्स में मिले, जिस तरह से वेन्यू के लोअर वेरिएंट्स में 1.2 लीटर इंजन मिलता है। वहीं एक वन लीटर टर्बो पेट्रोल का भी ऑप्शन मिले जो शायद 110 120 PS की पावर जनरेट करे। Magnite में डीजल इंजन मिलने की उम्मीद अभी तो नहीं है, क्योंकि Nissan ने अपने सभी डीजल इंजन्स को India से बंद कर दिया है। Nissan ने इंटीरियर्स तो नहीं दिखाया, लेकिन कुछ फीचर्स के बारे में ज़रूर बताया है जो इस SUV में मिल सकते हैं। ये फीचर्स में आपको 360 degree camera, 8 inch touch screen, cruise control, connected car, 4 airbags जैसे फीचर्स मिलेंगे। अगर ये सभी फीचर्स Magnite में आते हैं तो ये सेगमेंट में एक अच्छी चॉइस बन जाएगी। अगर Prices की बात करें तो Nissan इसे अट्रैक्टिवली प्राइस करने की कोशिश ज़रूर करेगा, क्योंकि Nissan का वो मार्केट वैल्यू India में नहीं है कि वो प्रीमियम प्राइसिंग चार्ज कर पाए। मेरे हिसाब से इसकी Prices 5.5 लाख से शुरू होकर 9 लाख तक जाएंगे। इसकी लॉन्च डेट की बात करें तो पहले ये दिवाली के अराउंड लॉन्च होने वाली थी, लेकिन कोरोना, लॉकडाउन, पेंडेमिक जैसी प्रॉब्लम्स की वजह से अब इसका लॉन्च जनवरी 2020 में हो सकता है। अगर यहाँ तक वीडियो को देखें हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और पेज को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारी आने वाली किसी भी और वीडियो को मिस ना करें।